सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी इंतजार करना बंद करो, क्योंकि सही समय कभी नहीं आता, सेफ़र खड़े होकर पानी देखने से आप नदी नहीं पार कर सकती अगर आप चाहते हैं कि कोई चेज अच्छे से हो तो उसे खुद कीजिए आज का पंशांग, 11 मार्शे 2020, दीन बुद्धवार चैत्र मासके क्रिश्न पक्च की दुईतिया तिथी, दोपहर तीन बचकर 33 मिलट तक रहेगी, इसके उपरान त्रीतिया तिथी प्रारम हो जाएगी हस्तनामक नक्षत्र सम 7 बचे तक रहेगी, इसके उपरान चित्रनक्षत्र प्रारम हो जाएगी आज का राहुकाल अर्थात असुपसम में दुपहर बारा बज कर ग्यारा मिलट सी एक बज कर चालिस मिलट तक रहेगा आज का कोई अभी जीत महुरत नहीं है अगर आज अब सुप काम करने जा रही है तो कल केले टाल दी आज शेंद्रम कन्या रासी पर सुबह पांच बच कर पैतिस मिलट तक विरज मार रहेगी इसके उपरान तूला रासी पर संचार करेगी और आशूरिय कुम्ह राशी पर रहेंगी कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति शायद आपको गलत समझ ले शौधार रहें और सही तरीके से अपनी बात उनको समझाने का प्रियास करें अगर यह व्यक्ति वविश्याई क्या व्यक्ति गत्रूप से आपका प्रिय है तो आपको पूरी कोशिश करनी चाहिए कि आप उनसे जगड़ा ना करें जगड़े से भविश्य में परशानी ही होगी आप उन बदलाओं के बारे में सोच रहे हैं जो साध आपके काम और आपकी सेहत के बिस संतूलन ला सकती हैं आप अपने किसी करीबी दोस्त से इस संबन्द में में मेल करके समधान पूछ सकती हैं इन बदलाओं से आपको अराम मिलीगा आप अपने आपको फिलहाल सही आदमियों के साथ पाएंगे जो आपको आपकी विभिन लक्षों का उद्देश निधारित करने में मदद आज थोड़ा हिम्मत जुटा कर अपने आर्थिक मामलों में थोड़ा जोखिम उठाएं कुछ ऐसे कदम उठाएं जैसे आपको आर्थिक सुरक्षा मिली समय बदल रहा है अपने वैवशाई की नीची भी बदल लिए रातो रात मला मल होने की मत सोच ये लेकिन कमाई के ल आपका पिछले अफेयर आपको अभी भी परशान कर रहा है और ऐसा कई बार हो चुका है अपने आपको पिछले कड़वे अनुभव से परशान ना होने दे हाला कि अब भी आपके आसपास कोई ऐसा है जो आपको पिछली मचेदार दीनों की याद दिलाता है आप इस आद प्रता से काम करने के लिए मजबूर कर रही है आप अपना मन अपने परिवार के साथ समय बितानी में आर्थिक रूची कर दिखेगा अपने परिवार के साथ समय बिताएं इसलिए आपको दक्षता से अपनी दोनों प्रतिबंधाओं को निभाना हूंगा आप अपने काम क के समय के बाद का समय उपयोग कर शकते ही सेहत की बात करें तू जब तक आप दूश्टों को अच्छी तरह खाना नहीं खिला लेते आपको तसल्ली नहीं होती लेकिन इतना ही ध्यान आपको अपना खुद का भी रखना चाहिए अच्छा खाना खाएं बाहर से ना खाएं करने की प्रेणना मिले जहां जवरत नहीं है वहां बीना बात अपने स्वास्त की चिंता पर व्यर्थ तनाव ना पाले आज का उपाएं आज अप लक्ष्मी माता और गड़ेश भगवान की पूछा करें दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमेशा सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रहीं आपका देश शुग हूँ